तो लेखांकन की शाखाओं में हमने देखा कि किस प्रकार लेखांकन की फैली हुई शाखाएँ कितने सारे मदों को अपने अंतर्गत शामिल करती हैं। चाहे हम वित्त की बात करें, आय व्यय की बात करें, लाभ हानि की बात करें, इन सभी के लिए अपने अलग-अलग लेखों को समेटते हुए इस पूरे लेखांकन का क्षेत्र काफी विस्तृत और व्यापक हो जाता है। हमने इन शाखाओं के अंतर्गत जिन लेखों के बारे में जाना, वो लेखांकन में कितने महत्वपूर्ण होते हैं, किसी भी व्यापार या व्यवसाय के लिए इन लेखों का कितना महत्व है, आइए इस पर एक नजर डालें। अगर हम लेखांकन के महत्व या लाभ की बात करें तो किसी व्यवसाय में जितने भी उसके अंग होते हैं अलग-अलग, जैसे व्यापारी होते हैं या विनियोजक होते हैं, अंशधारी होते हैं और साथ-साथ उस व्यवसाय में बहुत सारे कर्मचारी भी नियोजित होते हैं, इन सभी के लिए लेखांकन का अपना अलग-अलग महत्व होता है। तो आइए इन अलग-अलग आधार पर हम देखें कि लेखांकन का क्या महत्व है। सबसे पहले हम बात करें कि किसी भी व्यवसाय में व्यापारियों के लिए लेखांकन का क्या महत्व है। तो यहाँ सबसे पहली बात ये आती है कि किसी भी व्यवसाय में प्रतिदिन इतने सारे व्यवहार होते हैं, इतने सारे लेन देन होते हैं, इतने सारे क्रय विक्रय होते हैं कि उनको एक व्यापारी के द्वारा याद रख पाना काफी मुश्किल होता है। और इन्हीं लेखों को अगर हम लेखबद्ध करके लिख देते हैं तो जब भी हमको जरूरत पड़ती है हम उनको पलट कर देख सकते हैं और उनसे जो भी आवश्यकताएँ जुड़ी होती हैं हम उनको पूरा कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात, व्यवहार को याद रखने के लिए लेखों का निर्माण किया जाना काफी जरूरी है। इसी तरह हम देखते हैं कि प्रत्येक व्यापारी को बहुत सारे करों का भुगतान करना होता है। आय कर, विक्रय कर, उत्पादन कर, इस तरह के बहुत सारे कर और बहुत सारे शुल्क उसको चुकाने पड़ते हैं। इन करों के निर्धारण के पूर्व इन व्यापारियों के जो लेखे होते हैं उनका निरीक्षण किया जाता है या अवलोकन किया जाता है और उसके आधार पर अलग-अलग तरह के करों का निर्धारण किया जाता है। तो ये लेखे इसलिए भी जरूरी होते हैं ताकि कर की एक वास्तविक राशि की गणना आसानी से की जा सके। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ये भी है कि प्रत्येक व्यापारी जो भी व्यापार करता है उसका एक उद्देश्य जो होता है वो होता है लाभ प्राप्त करना।
अब उसको व्यवसाय में लाभ हो रहा है या नहीं, या हानि हो रही है तो कितनी हानि हो रही है, यानी कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि व्यापार की लाभ हानि, यानी व्यापार की आर्थिक स्थिति का अगर हमको पता लगाना है तो हमको बैलेंस शीट यानी कि वित्तीय विवरण के अंतर्गत बनाए जाने वाली बैलेंस शीट का निरीक्षण करना पड़ता है। बैलेंस शीट बनाने के लिए हमको कुछ आधारभूत खातों का निर्माण करना पड़ता है। जैसे कि हमने इसके पहले भी देखा कि हम सबसे पहले किसी व्यवहार की पंजी प्रविष्टि करते हैं, उन पंजी प्रविष्टियों के आधार पर हम खाता बही का निर्माण करते हैं। खाता बही में जो शेष आते हैं उन शेष के आधार पर हम तलपट का निर्माण करते हैं और फिर तलपट के आधार पर बहुत सारे समायोजनों को शामिल करते हुए हम बैलेंस शीट बनाते हैं। और बैलेंस शीट ही वो अंतिम लेखा होता है जिसके आधार पर हम ये ज्ञात कर लेते हैं कि व्यापार में लाभ हो रहा है या हानि, संपत्ति और दायित्व की स्थिति क्या है, यानी ओवरऑल हम व्यापार के पूरे आर्थिक स्थिति का ज्ञान इस बैलेंस शीट से प्राप्त कर लेते हैं। तो सोचिए अगर हम इन सभी व्यवहारों को लिख कर ना रखें, लेखबद्ध अगर हम ना करें, तो क्या हम कभी व्यापार की सही सही आर्थिक स्थिति का पता लगा पाएंगे? बिल्कुल नहीं। तो हम ये कह सकते हैं कि किसी भी व्यापार में लाभ हानि को ज्ञात करने के लिए, उसकी आर्थिक स्थिति की सही सही जानकारी प्राप्त करने के लिए व्यापार में जो भी व्यवहार किए जा रहे हैं उनका लेखा बनाना बहुत जरूरी होता है। वैसे ही यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो लेखे हम बनाए, हमने बनाए, सभी वर्षों के लिए अलग-अलग ये लेखे बनाए जाते हैं और अगर हमको इनका तुलनात्मक अध्ययन करना हो, यानी मान लीजिए गत वर्ष यानी गत वित्तीय वर्ष में किसी व्यवसायी के व्यवसाय की व्यापार की क्या स्थिति थी और इस वर्ष, इस वित्तीय वर्ष में उसके व्यापार की क्या स्थिति है, दोनों का अगर तुलनात्मक अध्ययन करना हो, उनकी तुलना करनी हो कि पहले अच्छा चल रहा था बिजनेस कि अभी अच्छा चल रहा है, आ, पहले लॉस या प्रॉफिट की क्या स्थिति थी, अभी क्या है, तो इसके लिए हमको ज़रूरत पड़ती है बैलेंस शीट की। यानी न केवल हम बैलेंस शीट से किसी व्यवसाय की आर्थिक स्थिति का पता लगाते हैं, बल्कि हम उस व्यवसाय का एक तुलनात्मक अध्ययन भी कर सकते हैं। इसी तरह एक महत्वपूर्ण बात हमको यहाँ पर यह भी निकल के आती है कि ख्याति जो कि एक अमूर्त संपत्ति के रूप में प्रत्येक व्यवहार में रहती है, उसका मूल्यांकन प्रतिवर्ष करना जरूरी होता है। तो जब तक हम अंतिम खातों तक नहीं पहुंचेंगे तब तक हम गुडविल की वैल्यूएशन नहीं कर पाएंगे और अंतिम खाते तक पहुंचने के लिए हमको बहुत सारे अलग-अलग लेखों का निर्माण करना होता है। तो इसलिए भी जरूरी है कि हम लेखांकन का प्रयोग करें।
कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी भी व्यापार के जो कार्य होते हैं वो कहीं कुछ विवादित से हो जाते हैं। उत्पादन के दौरान या कच्चे माल के क्रय विक्रय के दौरान ऐसे बहुत सारी स्थितियाँ बनती हैं जब कहीं कोई विवाद उत्पन्न हो जाता है और ये प्रकरण अगर न्यायालय में चला जाता है तो वहाँ हमको प्रमाण स्वरूप अपने व्यवसाय के जो लेखे होते हैं उनको प्रस्तुत करना जरूरी होता है। तो न्यायालयीन प्रक्रिया से गुजरने के लिए भी इन लेखों का बनाया जाना बहुत जरूरी होता है। वैसे ही हम यहाँ पर देखते हैं कि न्यायालय के अतिरिक्त अगर वो पार्टनरशिप व्यापार है या कंपनी व्यवसाय है तो उनमें अगर आपस में कोई मतभेद उत्पन्न हो जाता है तो उन विवादों के निपटारे के लिए भी लेखांकन में हमने जो भी लेखे बनाए हैं उनको सामने रखा जाना बहुत जरूरी होता है। तो ये कुछ ऐसे बिंदु हैं जिनके आधार पर हम कह सकते हैं कि लेखांकन किसी भी व्यवसाय में जो व्यापारी है उसके लिए बनाया जाना बहुत जरूरी होता है। अब एक दूसरा अंग अगर हम देखें तो व्यवसाय का महत्वपूर्ण अंग व्यवसाय के कर्मचारी होते हैं। कर्मचारियों के लिए क्यों जरूरी है कि व्यवसाय में लेखे रखे जाएं, अकाउंट बनाए जाएं अलग-अलग तरह के, जिनके बारे में हमने अभी अध्ययन किया है। सबसे पहली बात तो यह है कि पारिश्रमिक के निर्धारण में सहायता मिलती है। हमने देखा कि किस प्रकार हम अलग-अलग प्रकृति के लेखों का निर्माण व्यवसाय के अंतर्गत करते हैं। वित्तीय लेखे बनाते हैं, प्रबंधकीय लेखे बनाते हैं, लाभ हानि संबंधी लेखे बनाते हैं, समायोजन संबंधी लेखों का निर्माण किया जाता है। इन्हीं लेखों के आधार पर यह पता लगाया जाता है कि वास्तव में फर्म की स्थिति क्या है और उसके आधार पर कर्मचारियों के पारिश्रमिक का निर्धारण किया जाता है। या फिर अगर कर्मचारियों के पारिश्रमिक में वृद्धि करनी हो या उनको वेतन में कोई परिवर्तन करना हो, बोनस देना हो या कमीशन देना हो, तो इस कार्य को करने से पहले उनके वित्तीय लेखों का निरीक्षण करना बहुत जरूरी होता है। तो अगर ये लेखे बनाए गए होंगे तो ही हम उनका निरीक्षण कर पाएंगे। साथ ही एक महत्वपूर्ण बात यह है कि कई बार इन पारिश्रमिक के निर्धारण में बहुत सारे विवाद उत्पन्न हो जाते हैं, बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। तो इन समस्याओं से निपटारे के लिए या इन विवाद के निपटारे के लिए भी हम इन लेखों का प्रयोग कर सकते हैं। एक महत्वपूर्ण बात यह है कि कार्यकुशलता या क्षमता का मूल्यांकन जो किया जाता है किसी भी फर्म में, हम देखते हैं कि प्रमोशन करने से पहले या इंक्रीमेंट करने से पहले कर्मचारियों की कार्यकुशलता क्या है, उनकी क्षमता क्या है, कितने दक्ष होकर उन्होंने काम किया, इन सब का एक आकलन किया जाना भी बहुत ज़रूरी होता है।
इसके लिए ये देखा जाता है कि पहले वो किस वेतनमान पे पद पर कार्य कर रहे थे और अगर अब उनमें उनके पद में वृद्धि की जाती है या उनका इंक्रीमेंट किया जाता है तो इंक्रीमेंट का परसेंटेज क्या होगा, किस दर से उसको कमीशन दिया जाए या बोनस दिया जाए या वेतन में वृद्धि की जाए, इन सब की जानकारी प्राप्त करने से पहले उन कर्मचारियों से संबंधित जो लेखे हैं उनका निरीक्षण किया जाना जरूरी होता है। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि न केवल किसी व्यवसाय के व्यवसायी या ऑनर यानी कि स्वामी के लिए, बल्कि उस व्यवसाय के कर्मचारियों के लिए भी वित्तीय लेखों का या लेखांकन के अंतर्गत जितने भी लेखे बनाए जाते हैं उन सभी लेखों का निर्माण किया जाना जरूरी होता है। यहाँ पे विनियोजक जो होता है वो भी कंपनी का या किसी फर्म का बहुत महत्वपूर्ण अंग होता है। जरूरी नहीं है कि सारा का सारा पैसा एक कंपनी का जो स्वामी है वही लगाए, वो अपने अंशों को बेचता है, लोग उसकी फर्म में विनियोग करते हैं और उन अंशों पर जो राशि प्राप्त होती है उनसे वो अपना बिजनेस चलाता है। तो जो विनियोजक होते हैं, जो अंशधारी होते हैं, वो अपने अंशों को यानी अपने पैसे को फर्म में लगाने से पहले फर्म की आर्थिक स्थिति का निरीक्षण करना चाहते हैं। वो ये देखना चाहते हैं कि अगर फर्म में वो विनियोग करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, तो उनको प्रॉफिट होगा या नहीं होगा, अगर होगा तो किस दर से होगा, कितना होगा, या उनके पैसे के डूब जाने की संभावना तो नहीं है। ऐसी कंडीशन में वो चाहते हैं कि फर्म के जो कुछ लेखे हैं उनका वो एक बार निरीक्षण कर सकें। तो फर्म में लेखे इसलिए भी रखे जाते हैं ताकि विनियोगकर्ताओं को भी उनका लाभ मिल सके। आ, साथ ही साथ अगर विनियोगकर्ताओं में भी कभी किसी तरह का मतभेद हो जाता है तो वहाँ पे भी इस मतभेद के निपटारे के लिए इन लेखों का प्रयोग किया जा सकता है। ऐसे ही किसी भी फर्म में एक महत्वपूर्ण रोल रहता है गवर्नमेंट का, जिस स्टेट में वो फर्म काम कर रही है वहाँ के स्टेट गवर्नमेंट का, या केंद्र स्तर पर भी हम कह सकते हैं कि सरकार का जो हस्तक्षेप है, भले वो पब्लिक कंपनी हो या प्राइवेट कंपनी, दोनों ही क्षेत्रों में रहता है। तो ये जो लेखे होते हैं ये न केवल व्यवसायी के लिए, विनियोगकर्ता के लिए, कर्मचारी के लिए, बल्कि सरकार के लिए भी काफी महत्वपूर्ण होते हैं। यहाँ हम देखते हैं कि जब करारोपण की स्थिति आती है, जब टैक्स लगाना होता है, तो सरकार भी इन व्यवसायों के जो आर्थिक स्थिति है, जो उनको एक वित्तीय वर्ष में लाभ हुआ है, उसका निरीक्षण करती है, अवलोकन करती है और उसके आधार पर उनके उनके ऊपर जो बहुत सारे टैक्स होते हैं वो लगाए जाते हैं। तो एक तो टैक्स लगाने के लिए इन लेखों का अवलोकन करना जरूरी होता है, साथ में कई बार कई ऐसे फर्म होते हैं जिनको सरकार से वित्तीय सहायता प्राप्त करने का अधिकार होता है।
तो ऐसी कंडीशन में किसी भी प्रकार की फाइनेंशियल हेल्प अगर चाहिए तो सरकार पहले उनके वित्तीय लेखों का हिसाब किताब करेगी, उनका अवलोकन करेगी, देखेगी कि क्या इनके द्वारा चाही गई वित्तीय स्थिति इन संस्थाओं को दी जा सकती है। और इसके लिए भी इन लेखों का एक निरीक्षण किया जाना सरकार के लिए जरूरी होता है। ऐसी ही एक कंडीशन बनती है जब व्यवसाय में बहुत सारी नीतियों का निर्धारण करना होता है, कुछ नियम बनाने होते हैं। तो इन नीतियों के निर्धारण से पहले सरकार इन कंपनियों के द्वारा, इन फर्मों के द्वारा जो भी लेखे रखे गए होते हैं, बनाए गए होते हैं, उनका निरीक्षण करती है और उसके पश्चात ही इन नीतियों का निर्धारण किया जाता है। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि अगर किसी व्यवसाय के प्रगति की जानकारी लेनी हो सरकार को कि कौन सा व्यवसाय कितना ग्रोथ कर रहा है, क्या डेवलपमेंट है, तो उसके लिए भी वो उस व्यवसाय का चिट्ठा, यानी जिसको हम बैलेंस शीट बोलते हैं, उस चिट्ठे के आकलन के आधार पर बहुत आसानी से ये जानकारी प्राप्त कर लेती है कि कोई भी व्यवसाय ग्रोथ कर रहा है, विकास कर रहा है या नहीं। तो ये तो बात की हमने कि सरकार को कौन-कौन से लाभ होते हैं अगर कोई फर्म लेखांकन सही तरीके से, सुचारू तरीके से करती है तो। अब अगर हम देखें तो इन्हीं व्यवसाय का एक महत्वपूर्ण अंग होता है उपभोक्ता, क्योंकि इनके द्वारा तैयार की गई, उत्पादित की गई वस्तुओं का या हम कहें सेवाओं का, दोनों का ही उपयोग कौन करता है? उपभोक्ता। तो कहीं ना कहीं उपभोक्ता भी इनके महत्वपूर्ण अंग होते हैं और इनके लिए भी बहुत जरूरी होता है कि जिन व्यवसायों से ये संबंध रखते हैं वो सभी व्यवसाय अपने लेखे सुचारू तरीके से रखें। यहीं पे हम देखते हैं कि जो उपभोक्ता जो होते हैं उनको वस्तु के उचित मूल्य की जानकारी होनी जरूरी होती है, या कुल मिलाकर हम कहें तो वस्तु की लागत क्या है, कितना उसमें लागत आई है और कितना व्यवसाय ने लाभ कमाया है, अगर इसके बारे में कोई उपभोक्ता जानना चाहे तो वो भी इन लेखों के आधार पर ही इसकी जानकारी प्राप्त कर सकता है। एक बात यहाँ पर यह भी आती है कि निरंतर वस्तुओं की पूर्ति होती रहे उपभोक्ताओं को, इसके लिए भी व्यवसाय में लेखे रखने जरूरी होते हैं। आगे चल के जब हम बहुत सारे प्रबंधकीय लेखों के बारे में जानेंगे तो हम देखेंगे कि इसके अंतर्गत कुछ लेखे ऐसे होते हैं जिनसे एक व्यवसायी बहुत आसानी से जान जाता है कि उसके व्यवसाय में निर्मित वस्तु का स्टॉक क्या है, निर्मित वस्तु के स्टॉक की क्या स्थिति है और उस वस्तु के मांग की क्या स्थिति है बाजार में। तो बहुत आसानी से वो पता लगा लेता है कि उपभोक्ताओं की मांग के आधार पर उसके पास निर्मित वस्तु है अथवा नहीं, या उसको अगर प्रोडक्शन करना हो तो फिर वो समय के अंदर या समय रहते प्रोडक्शन कर लेता है।
तो ये तो हमने की उपभोक्ताओं की बात। यहाँ पे हमने देखा कि एक व्यवसाय में न केवल व्यवसाय के स्वामी के लिए बल्कि उपभोक्ताओं के लिए, उस व्यवसाय के कर्मचारियों के लिए, उस व्यवसाय में जिन्होंने विनियोग किया है या करना चाहते हैं, या जिन्हें हम कहते हैं अंशधारियों के लिए, और या फिर हम बात कहें सरकार की, सभी के लिए बहुत ज़रूरी है कि कोई भी संस्था, कोई भी व्यापार, व्यवसाय, एकांकी व्यवसाय या साझेदारी फर्म, सभी अपने प्रकृति के अनुसार, यानी उनके व्यवसाय की जो प्रकृति है उसके अनुसार अपने लेखों को सुव्यवस्थित तरीके से रखें। हालाँकि इन आ, सभी लेखों को बनाया जाना सभी फर्म के लिए कानूनन भी आवश्यक होता है, लेकिन इनकी अपनी कुछ सीमाएँ भी होती हैं, कुछ कठिनाइयाँ भी होती हैं, इसमें कुछ गलतियाँ भी होती हैं, हम कह सकते हैं। जैसे कई फर्म हम यहाँ पे देख रहे हैं कि बहुत सारे फर्म ऐसे हैं जो लेखे तो रखते हैं लेकिन उनमें अपूर्ण सूचनाएँ दी गई होती हैं। जिसे हम कई बार देखते हैं कि जब हम पंजी प्रविष्टि करते हैं तो वहाँ पर मान लीजिए आपके सामने 10 पॉइंट है तो कोई एक पॉइंट छूट जाता है, जिसका सीधा-सीधा असर खाता बही पर पड़ता है और खाता बही का सीधा असर तलपट पर पड़ता है। और जब हम तलपट के आधार पर आर्थिक चिट्ठा बनाते हैं, बैलेंस शीट बनाते हैं, तो वहाँ पर वो बैलेंस शीट टैली नहीं हो पाती है। यानी हम ये कह सकते हैं कि अगर लेखों में किसी प्रकार की अपूर्ण सूचनाएँ दी गई हैं तो वहाँ पर व्यवसाय की सही स्थिति का की, की जानकारी हमको प्राप्त नहीं हो पाएगी। वैसे ही एक कठिनाई यहाँ पर यह हो सकती है कि छल कपट की संभावना बनी रहती है। और फेयर जो रिकॉर्ड रखना चाहिए, व्यवसायी कई बार आ, सही लाभ हानि को प्रदर्शित नहीं करते या कर अपवंचन यानी टैक्स चोरी करने के लिए वो वास्तविक स्थिति का प्रदर्शन अपने लेखों में नहीं करते, जो कि देखा जाए तो कानूनी रूप से गलत है। साथ ही यहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत सारी मूल्यहीन वस्तुओं का प्रदर्शन भी कर दिया जाता है। ऐसा तब किया जाता है जब एक व्यवसायी चाहता है कि वो अपने व्यवसाय की ग्रोथ को दिखाए कि वो डेवलप हो रहा है, विकसित हो रहा है, ताकि बाहर के जो लोग हैं, विनियोजक जो हैं, वो उसके फर्म में विनियोग करें। लेकिन वास्तव में जब निरीक्षण किया जाता है तो पता चलता है कि बहुत सारी ऐसी संपत्तियों की एंट्री कर दी गई जो मूल्यहीन थी, यानी उनका बहुत ज़्यादा मूल्य नहीं था जितना कि बैलेंस शीट में शो कर दिया गया। तो ये जो स्थिति होती है ये विनियोजकों के लिए सबसे ज़्यादा हानिकारक होती है। एक परेशानी यहाँ पे ये भी आती है कि कई बार लेखांकन की जो धारणाएं हैं, हमने इसके पहले पढ़ा कि लेखांकन की बहुत सारी अलग-अलग अवधारणाएं होती हैं, कहाँ पर किस अवधारणा का प्रयोग करना है, ये डिपेंड करता है कि उस व्यवसाय की प्रकृति क्या है। यहाँ अगर किसी प्रकार की कोई भूल चूक हो जाती है, गलत अवधारणाओं का प्रयोग करते हुए हम लेखांकन का कार्य करते हैं, तो हो सकता है कि उस व्यवसाय के जो लेखे हों या उनका जो आर्थिक चिट्ठा हो, वो कहीं ना कहीं व्यवसाय की सही स्थिति को प्रदर्शित न कर पाए। तो हालाँकि हमने देखा कि बहुत सारे दृष्टिकोण से लेखों को रखना तो जरूरी होता है, प्रत्येक फर्म रखती भी है, लेकिन ऐसे बहुत सी कठिनाइयाँ, ऐसे बहुत से दोष सामने आ जाते हैं जिनके कारण इन लेखों का वास्तव में जो महत्व होना चाहिए था वो नहीं हो पाता है। एक मिनट, अब इन्हीं के साथ हम एक नज़र डालें लेखांकन सूचना की। हम अभी तक देख रहे थे कि ये जो लेखांकन का निर्माण किया जाता है, लेखों का निर्माण किया जाता है, ये व्यवसायी के लिए भी जरूरी है, विनियोजकों के लिए भी जरूरी है, कर्मचारियों के लिए भी जरूरी है और साथ में उपभोक्ताओं के लिए भी जरूरी है। तो ये जो विनियोजक, व्यवसायी, उपभोक्ता, कर्मचारी और सरकार है, इन लेखांकन से जो भी संबंधित जानकारी प्राप्त करते हैं वो सभी जानकारी लेखांकन सूचनाओं के अंतर्गत आती है। अब अगर हम देखें कि इनका उपयोग किस प्रकार किया जाता है, कौन-कौन इनके उपयोगकर्ता होते हैं, तो दो आधार पर हम इनको वर्गीकृत कर सकते हैं। एक तो लेखांकन सूचनाओं का उपयोग आंतरिक उपयोगकर्ता करता है और दूसरा इन सूचनाओं का उपयोग बाह्य उपयोगकर्ता करता है। अब आंतरिक उपयोगकर्ता के अंतर्गत कौन-कौन से लोग आते हैं, तो सबसे पहले इसके अंतर्गत आता है व्यापार का स्वामी, क्योंकि आंतरिक यानी प्रत्यक्ष मूल रूप से जो उस व्यापार से जुड़ा हुआ है। हमने अभी अलग-अलग क्षेत्रों में पढ़ा कि कौन-कौन इसका उपयोग करते हैं, किन-किन के लिए वो जरूरी है। अगर हम इनको अलग कर दें, इनका वर्गीकरण कर दें, तो आंतरिक उपयोगकर्ता के अंतर्गत सबसे पहले व्यवसाय का स्वामी आता है। उसके बाद जो महत्वपूर्ण कड़ी एक होती है व्यवसाय की, जिनको हम कहते हैं अंशधारी, क्योंकि उनका भी पैसा व्यवसाय में लगा रहता है, इसलिए उनके लिए भी जरूरी होता है कि लेखांकन सही-सही किया जाए। तो अंशधारी जो है वो भी आंतरिक उपयोगकर्ता के रूप में ही माने जाते हैं। साथ में हम इनमें शामिल करते हैं कंपनी के कर्मचारी, जिनके बारे में अभी हमने जाना, और आंतरिक उपयोगकर्ता में ही आते हैं कंपनी के प्रबंधक। इसके बाद अगर हम बात करें बाह्य उपयोगकर्ता की, तो बाह्य उपयोगकर्ता के अंतर्गत हम दो तरह के उपयोगकर्ता मानते हैं। एक वो उपयोगकर्ता जिनके लिए प्रत्यक्ष रूप से इन लेखों को रखा जाना जरूरी होता है, यानी जो प्रत्यक्ष डायरेक्ट उससे लाभ प्राप्त करते हैं, और दूसरा अप्रत्यक्ष रूप से जो लाभ प्राप्त करते हैं।
तो प्रत्यक्ष उपयोगकर्ताओं के अंतर्गत हम शामिल करते हैं भावी विनियोजक, यानी फ्यूचर में जो इन्वेस्ट करना चाहें, जिससे हमने अभी बात की कि अगर पैसा इन्वेस्ट करना है तो कोई भी इन्वेस्टर पहले देखेगा कि उस व्यवसाय की स्थिति कैसी है, वो कितना ग्रोथ कर रहा है, तो उसके लिए जरूरी है। दूसरा, इसके अंतर्गत हमने देखा था कुछ अल्पकालीन लेनदार होते हैं, कुछ ऐसे लेनदार होते हैं जो थोड़े से अवधि के लिए सम, कम समय अवधि के लिए फर्म को उधार देते हैं, जिनको हम ऋणदाता भी कह सकते हैं। तो ऋण देने से पहले भी वो कंपनी की स्थिति, आर्थिक स्थिति का तो एक बार अवलोकन करेगा ही करेगा। या इसके अंतर्गत हम शामिल कर सकते हैं कुछ कंपनी के ग्राहक जो होते हैं, जो कंपनी से हो सकता है कच्चा माल खरीद रहे हो या निर्मित माल खरीद रहे हो, तो वो एक बार कंपनी की आर्थिक स्थिति का अध्ययन करना चाहेंगे। बैंकिंग कंपनियाँ जो होती हैं, क्योंकि वो काफ़ी बड़ी मात्रा में इन संस्थाओं को, इन व्यापारों को लोन दी हुई होती है, तो कहीं ना कहीं उनके लिए भी जरूरी हो जाता है कि वो इन व्यापार का, इन व्यवसायों का लेखा जोखा का निरीक्षण करते रहें। और साथ ही क्योंकि बीमा कंपनियों के लिए भी जरूरी होता है इनके लेखों का निरीक्षण करना, क्योंकि इन व्यवसायों का काफ़ी एक बड़ी अमाउंट के आधार पर बीमा कराया जाता है। वैसे ही प्रत्यक्ष रूप से हम देखें तो जो करारोपण अधिकारी होते हैं या गवर्नमेंट सेक्टर के जो अधिकारी होते हैं, उनके लिए भी जरूरी हो जाता है कि वो कंपनी के लेखों का निरीक्षण करें। तो ये सारे जो अंग है, ये सबके सब प्रत्यक्ष उपयोगकर्ता के अंतर्गत शामिल कर दिए जाते हैं। और वैसे ही अगर हम अप्रत्यक्ष बाह्य उपयोगकर्ता के बारे में देखें तो इसके अंतर्गत सबसे पहले आते हैं शोधकर्ता। कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जो इन कंपनियों पर रिसर्च करते रहते हैं, खातों पर रिसर्च करते रहते हैं कि इस तरह की जो कंपनियां हैं उनकी स्थिति क्या है, कैसे वो ग्रोथ कर रहे हैं या नीचे जा रहे हैं। तो एक मार्केट का पता लगाने के लिए जो शोध करते हैं, कहीं ना कहीं वो भी इन लेखों का महत्व उनके लिए भी है, भले प्रत्यक्ष ना होकर अप्रत्यक्ष रूप से है, इसलिए इनको हम अप्रत्यक्ष उपयोगकर्ता के अंतर्गत शामिल करते हैं। साथ साथ इसमें हम देखते हैं कि बहुत सारे जन सामान्य, बहुत सारी एजेंसियां, बहुत सारे अलग-अलग जो सामाजिक संस्थाएं रहती हैं, वो भी कभी ना कभी इनसे किसी न किसी प्रकार की जानकारी प्राप्त करने के लिए या किसी तरह के आंकड़ों का संकलन करने के लिए इनसे जुड़ी होती हैं। हालांकि प्रत्यक्ष रूप से व्यवसाय से इनका कोई संबंध नहीं रहता है, लेकिन कहीं ना कहीं अप्रत्यक्ष रूप से उनको इस व्यवसाय की आर्थिक स्थिति की जानकारी प्राप्त करने की जरूरत पड़ जाती है। तो इनको हम बाह्य अप्रत्यक्ष उपयोगकर्ता के अंतर्गत शामिल कर लेते हैं।
तो जिस प्रकार हमने देखा कि बहुत सारे अलग-अलग इनके उपयोगकर्ता होते हैं इन लेखांकन सूचनाओं के, वैसे ही ये लेखांकन सूचनाएँ भी अलग-अलग तरह की, यानी वित्तीय ही सूचनाएँ होती हैं लेकिन अलग-अलग प्रकार की होती हैं। आइए इनके प्रकार पर एक नज़र डालें। तो कुछ लेखांकन सूचनाएँ होती हैं जो वित्तीय प्रकृति की होती हैं। जैसे हमने फाइनेंस में हमने देखा कि बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे ऋण संबंधी कुछ सूचनाएँ होती हैं, फर्म को दिए जाने वाले ऋण या इनसे प्राप्त किए जाने वाले ऋण, लेनदार या देनदार से संबंधित जो सूचनाएँ होती हैं वो इसके अंतर्गत दी जाती है। साथ ही इसके अंतर्गत हम रोकड़ प्रवाह को भी शामिल कर लेते हैं, यानी कि फर्म में रोकड़ की क्या स्थिति है, कितनी रोकड़ आई और कितनी रोकड़ फर्म से गई, कैश फ्लो जिसे हम कहते हैं। और कई बार हम शोधन क्षमता को भी इसके अंतर्गत शामिल करते हैं, यानी किसी व्यापार की शोधन क्षमता आ, क्या है, यानी वो अगर फर्म किसी से ऋण ली हुई है तो क्या स्थिति है उसकी ऋण चुकाने की, कितनी शीघ्रता से वो उस ऋण का भुगतान कर पाएगा, यानी उसके पास क्या इतनी संपत्ति अवेलेबल है, इतना कैश उसके पास अवेलेबल है कि उसने जो ऋण प्राप्त किया हुआ है उसका वो भुगतान कर पाएगा। तो इससे संबंधित जो भी सूचनाएँ होती हैं उनको हम वित्तीय सूचनाओं के अंतर्गत शामिल कर लेते हैं। वैसे ही कुछ सूचनाएँ होती है जिनको हम बोलते हैं उत्पादन प्रकृति की होती हैं, जिसके अंतर्गत हम शामिल करते हैं उत्पादन से संबंधित जितनी भी इकाइयां हैं उनसे संबंधित सूचनाओं की, जैसे उत्पादन लागत क्या है, इसके अंतर्गत किन-किन मदों को शामिल किया गया है, जब उत्पादन का कार्य किया गया तो उत्पादन निष्पादन के लिए किन-किन मदों को शामिल किया गया, कच्चे माल के क्रय की स्थिति क्या थी, उसको बनाने में किस तरह के श्रम का प्रयोग किया गया, ओवरऑल जब ये बन के तैयार हुआ तो उसकी लागत कितनी थी। तो उत्पादन में जितने भी क्षेत्र होते हैं, जितनी भी जानकारियां इसके अंतर्गत आती हैं, उन सभी को हम उत्पादन लागत सूचनाओं के अंतर्गत शामिल कर लेते हैं। इसी प्रकार से हम देखते हैं कि नियोजन और नियंत्रण संबंधी कुछ सूचनाएँ होती हैं। किसी भी व्यवसाय को प्रारंभ करने से पहले या संचालन की प्रक्रिया के दौरान बहुत सारी योजनाएँ बनाई, बनानी पड़ती हैं और इन योजनाओं के आधार पर इन योजनाओं का क्रियान्वयन करते हुए वो सभी व्यवसाय संचालित होते हैं। तो इससे संबंधित जो सूचनाएँ हैं या फिर व्यवसाय में नियंत्रण स्थापित करने के लिए, जिसको हम ये कह सकते हैं कि प्रबंधकीय कार्य करने के लिए जो भी उससे संबंधित सूचनाएँ प्रसारित होती हैं, उनको हम नियोजन या नियंत्रण संबंधी सूचनाओं के अंतर्गत यहाँ पर शामिल कर लेते हैं।
ऐसे ही कुछ सूचनाएँ होती हैं जो व्यवसायिक निर्णयों पर आधारित होती है। हम देखते हैं कि जब भी हम कोई व्यापार करते हैं तो समय-समय पर व्यवसाय के संबंध में बहुत सारे निर्णय लेने होते हैं। तो कब निर्णय लिए गए, किस कार्य के लिए निर्णय लिए गए, किस तरह के निर्णय लिए गए, क्या आउटपुट निकला, इन सबकी जो सूचनाएँ होती हैं उनको जब हम प्रसारित करते हैं तो इनको हम निर्णायक सूचनाओं के अंतर्गत शामिल करते हैं। इसी तरह हम कुछ सूचनाएँ पर्यावरण प्रकृति विज्ञान से संबंधित भी देते हैं कि पर्यावरणीय जो कार्य किए गए संस्था के द्वारा उनकी क्या स्थिति है, इससे संबंधित जो सूचनाएँ होती हैं वो इसके अंतर्गत आती हैं। मानवीय संसाधन जो होते हैं फॉर्म के, उसकी जो सूचनाएँ होती हैं उन सभी को हम मानवीय संसाधन सूचनाओं के अंतर्गत शामिल करते हैं। इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि श्रम संबंधी जो सूचनाएँ हैं, क्योंकि श्रमिक श्रम जो है आ, उसको हम आ, मानव के अंतर्गत शामिल कर रहे हैं, रोजगार संबंधी जो सूचनाएँ हैं उनको हम इसके अंतर्गत शामिल करते हैं। यानी फर्म में जहाँ पे भी हम मानवीय संसाधनों का प्रयोग करते हैं या उनसे संबंधित सूचनाओं को हम जारी करते हैं तो वह वो सभी सूचनाएँ मानवीय संसाधन संबंधी सूचनाओं के अंतर्गत आती हैं।